Hello, welcome to Masala Menu. मैं मंजू आपकी कुकिंग दोस्त। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे। आज आपके लिए लेकर आई हूँ bhandare wale aloo ki sabzi. हम सभी को bhandare wale aloo ki sabzi बहुत टेस्टी लगती है, पर घर में उस तरह का स्वाद नहीं आ पाता है। लेकिन जिस तरीके से आज मैं आपको ये सब्ज़ी बनाना बता रही हूँ, आप उसी तरीके से ये सब्ज़ी को बनाइए, बड़े प्रेम से और भाव से इस सब्ज़ी को बनाइए, भगवान को भोग लगाइए, आपके खाने में भी वही स्वाद आएगा। इस सब्ज़ी को मैंने पूरी तरह से सात्विक तरीके से बनाया है, ना तो मैंने इसमें लहसुन का इस्तेमाल किया है और ना ही प्याज का, और मैंने इसमें टमाटर भी नहीं डाले हैं। फिर भी इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। आप खुद इस सब्ज़ी को बनाइए, तभी आपको यकीन होगा कि बिना लहसुन, बिना प्याज और बिना टमाटर के भी सब्ज़ी इतनी टेस्टी बन सकती है। पर भाव से बनाइए, प्रेम से बनाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। सब्ज़ी बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ आधा चम्मच जीरा, आधी चम्मच राई, छोटी वाली राई है ये, हमको मोटे दानों वाली सरसों का इस्तेमाल नहीं करना है। आधी चम्मच कलौंजी, आधी चम्मच सौंफ और एक चौथाई चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच Amchur Powder और एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी। दो हरी मिर्ची ली हैं बीच में से चीरा लगा करके, और Hing तड़के के लिए। तो ये तो हो गए हमारे सभी सूखे मसाले सब्जी बनाने के लिए। और अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ तीन उबले हुए आलू, जिनको मैंने छील लिया है। अब हाथों से रफली इन आलूओं को हम मैश कर लेंगे। आलू के कुछ पीसेस को हम बड़ा रखेंगे और कुछ को पूरी तरह से मैश कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर मैंने लहसुन, प्याज, टमाटर का इस्तेमाल नहीं किया है ग्रेवी बनाने के लिए, तो ग्रेवी में थिकनेस इसी mashed आलू से आएगी। जो सर्दियों में नए वाले आलू आते हैं उनसे ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और हमें उन आलूओं की छिलका उतारने की भी ज़रूरत नहीं है। छिलके सहित आप उस आलूओं की सब्ज़ी को बनाइएगा, आपकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें मैं अब दो चम्मच सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल में भी ये सब्ज़ी बना सकते हैं। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे Hing, जीरा, सौंफ, कलौंजी, राई और मेथी दाना। ये सभी पंच फोरन मसाला है। इसको हम तेल में अच्छे से भून लेंगे और साथ में हरी मिर्ची भी डाल देंगे, इसको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर सूखी खड़ी लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब इसमें जाएंगे हमारे mashed Potatoes. बीच में इस तरह से मैं थोड़ी जगह बना लेती हूँ ताकि जो सूखे मसाले हैं पिसे हुए उनको थोड़ा सा भून सकें। अगर आप डायरेक्ट गरम तेल में मसाले डालेंगे तो वो जल जाएंगे, पर इस तरह से आप मसालों को भूनेंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं जलते और उनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब मसालों के साथ आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन जाती है, पाँच से सात मिनट लगेंगे इस सब्ज़ी को बनने में। अगर आपने सारी प्रिपरेशन कर रखी है, boiled आलू आपके पास हैं, तो सिर्फ पाँच सात मिनट में सब्ज़ी बन जाएगी। मैंने इसमें थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल दी थी अच्छे रंग के लिए। और अब इसमें मैं एक गिलास पानी ऐड कर दूँगी। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डलता है इस सब्ज़ी में, थोड़ी सी गाढ़ी ही होती है ये भंडारे वाली सब्ज़ी। और पानी डाल करके इस सब्ज़ी को हम पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ऐड कर दीजिए। बिना लहसुन, बिना प्याज और बिना टमाटर के हमने ये सब्ज़ी बनाई है, पर इसके स्वाद में कोई कमी नहीं होगी और ग्रेवी भी इसकी बहुत अच्छी बनेगी, थिक वाली ग्रेवी बनेगी बिना इन सभी मसालों के। तो पाँच मिनट ढककर पकाने के बाद देखिए ये सब्ज़ी अब हमारी रेडी हो चुकी है। इसकी ग्रेवी भी एकदम ठीक है, इससे ज़्यादा हम पानी को नहीं सुखाएंगे क्योंकि थोड़ी देर के बाद ये सब्ज़ी अपने आप गाढ़ी हो जाती है। और इस सब्ज़ी के साथ आप पूरी बनाइए, हलवा बनाइए और अपने घर पर ही भंडारे के प्रसाद का आनंद लीजिए। तो देखिए मैंने भी यहाँ पर पूरी बना रखी है, हलवा भी बनाया हुआ है और ये सब्ज़ी हमारी एकदम परफेक्ट सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। कलर बहुत अच्छा आया है, टेस्ट तो आप खुद बना के देखिए तभी आपको पता चलेगा। नवरात्रों में कन्या पूजन वाले दिन मैं ये सब्ज़ी बनाती हूँ और प्रसाद पाने वाले सभी बच्चे हलवा पूरी सब छोड़ के सिर्फ ये सब्ज़ी खाते हैं। तीन से चार बार वो ये सब्ज़ी लेते हैं और खाते हैं। इतनी टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक कर दीजिएगा। पहली बार मेरे वीडियोस को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूँगी आपसे एक नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching and have a good day.